हेलो दोस्तों, मैं सौरभ मलिक आप सभी का wifistudy studios में स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज के लाइव टेस्ट में हम देखने वाले हैं करंट अफेयर के कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज जो कि सभी एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। तो आप इस लाइव टेस्ट को शुरू से लेकर एंड तक देखिएगा और इन टॉप 50 क्वेश्चन में से आप कितने सही कर पाते हैं अपना स्कोर इसी वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। दोस्तों, अगर आप चाहते हैं एक भी दिन का लाइव टेस्ट मिस ना हो तो सुबह छः बजे वीडियो आती है, आप इसका टाइम नोट कर लीजिए। चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आगे आने वाली सभी वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। और देखिए, अगर आपको पीडीएफ भी लेनी है दोस्तों तो टेलीग्राम पे जाके सौरभ सर जी के ये चैनल है मेरा, इसको ज्वाइन कर लीजिएगा, सारी पीडीएफ आपको मिल जाएगी। और देखिए, अनअकैडमी की तरफ से बहुत अच्छा चैनल लॉन्च किया गया है जिसमें आपको सारी ट्रिक की वीडियो मिलेगी। इस चैनल का नाम है 7-Minute Tricks और इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो इसको सब्सक्राइब कर लेना भाई। चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को। और शुरू करने से पहले मैं आपको कल के लाइव टेस्ट से एक क्वेश्चन पूछूंगा जिसका आंसर आप सभी को नीचे कमेंट बॉक्स में बताना होगा। क्वेश्चन है दोस्तों, दल बदल कानून किस अनुसूची में है? तो ये आपको बताना है। मैं आपको चार ऑप्शन भी दे देता हूँ, अनुसूची 7 या 8 या 9 या 10, इनमें से कौन सा सही आंसर रहेगा नीचे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। कल की वीडियो में मैंने क्वेश्चन आपको कराया था। आज के वीडियो का पहला क्वेश्चन क्या है, हाल ही में किस राज्य के प्रसिद्ध टेराकोटा मूर्तिकला को जीआई टैग दिया गया है? तो फटाफट आंसर बताइए, इसका सही आंसर क्या रहेगा? तो मेरे प्यारे दोस्तों, इसका सही आंसर क्या रहे? बिल्कुल सही, इसका सही आंसर रहेगा उत्तर प्रदेश। बहुत सारे स्टूडेंट ने यहाँ पे आंसर किया है। यूपी का गोरखपुर जिला टेराकोटा मूर्तिकला के लिए विश्व भर में जाना जाता है दोस्तों, यह आपको याद रखना है। ठीक है, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। और नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कह रहा है, कर्नाटक विकास ग्रामीण बैंक ने सूक्ष्म, लघु और मध्यम उद्यमियों के लिए किस नाम से ऋण योजना शुरू की है? तो इसका सही आंसर क्या रहेगा दोस्तों? इसका सही आंसर रहेगा विकास अभियान, यानी कि ऑप्शन रहेगा सी राइट आंसर। तो ये आपको याद रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राज्य सरकार ने कार और जीप जैसे सरकारी वाहनों की खरीद पर एक साल के लिए बैन लगा दिया है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों, इंपॉर्टेंट मार्क कर लीजिएगा। और मैं देखता हूं कितने स्टूडेंट आंसर कर पाते हैं। बिल्कुल दोस्तों, इसका सही आंसर रहेगा हरियाणा, यानी कि ऑप्शन रहेगा सी राइट आंसर। और लॉकडाउन के चलते आर्थिक गतिविधियां काफ़ी कम हो गई है, जिससे राज्यों को राजस्व की कमी बहुत ज़्यादा कमी हो रही है। तो इसी की वजह से कोई भी अभी कार या जीप सरकारी वाहन नहीं खरीदा जाएगा एक साल तक। तो ये चीज़ आपको याद रखनी है। ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में जरूर बनेंगे जब भी आपका एग्जाम होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट है, हाल ही में किस कंपनी ने महिंद्रा एसेट मैनेजमेंट में 49% की हिस्सेदारी का अधिग्रहण किया है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है।
दोस्तों इसका सही आंसर रहेगा बिल्कुल मनु लाइफ इसका सही आंसर है, यानी कि ऑप्शन रहेगा सी राइट आंसर। और मनु लाइफ दोस्तों सिंगापुर की बीमा और वित्तीय नियोजन कंपनी है, तो ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। कोरोना वायरस संक्रमण से जस्टिस अजय कुमार त्रिपाठी का निधन हो गया, वे किस आ, संस्था के सदस्य थे? दोस्तों इसका सही आंसर रहेगा, इसका सही आंसर रहेगा लोकपाल। बिल्कुल सही है, बहुत सारे स्टूडेंट ने आंसर किया है, वेरी गुड। और वे छत्तीसगढ़ हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश भी रह चुके थे दोस्तों, यह भी आपको याद रखना है। ठीक है भाई, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। और प्यारे दोस्तों, अगर आप SSC की तैयारी करना चाहते हैं या फिर यूपीएससी की तैयारी करना चाहते हैं या फिर बैंक या फिर किसी भी एग्जाम की तैयारी करना चाहते हैं घर पर रहकर ही, तो सबसे बेस्ट प्लेटफॉर्म है Unacademy, जो कि आपको मिनिमम से मिनिमम फीस में पूरा कोर्स प्रोवाइड कराता है, जिसमें आपको basic to advance math, reasoning, GK, current affair, science सारी चीज़ें मिल जाती हैं। आपको करना क्या होगा, Unacademy लर्निंग ऐप अपने मोबाइल में डाउनलोड करना है, गेट सब्सक्रिप्शन पर क्लिक करना है, जितने भी मंथ का आपको कोर्स लेना होगा उतना सेलेक्ट करके कंटिन्यू पे क्लिक करिएगा। और जहां पर आपको रेफरल कोड मांगा जाए वहां पे आपको स्टडी टेन डालना है, उसको अप्लाई करना है और रेफरल कोड अप्लाई जब लिखा आएगा आपकी फीस कम हो जाएगी, उसके बाद आपको उसका पेमेंट करना है। अब बहुत सारे स्टूडेंट सोचेंगे कि सर ये फीस इसलिए क्यों ली जा रही है, तो ये इसलिए ली जा रही है दोस्तों, इसमें बहुत सारे एजुकेटर आपको मिलेंगे जो Unacademy पर पढ़ाते हैं, उनके कोर्सेज आप देख सकेंगे। मेरा भी कोर्स चल रहा है, वहाँ पे आपको सबके कोर्सेज मिल जाएंगे। इस स्लाइड का आप स्क्रीनशॉट ले लेना। ये मेरा कॉन्टैक्ट नंबर है, अगर किसी को कोर्स परचेज करना है और कोई भी डाउट आता है, चाहे SSC हो, यूपीएससी हो, बैंक हो, किसी भी एग्जाम के लिए, तो आप मुझे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। केवल कोर्स के लिए करिएगा क्योंकि मैं आपको पूरा प्रॉपर गाइड करूंगा, अदरवाइज मतलब अननेसेसरी मैसेज मत करिएगा, ठीक है। मतलब जिनका कोई मतलब नहीं होता है, hi hello good morning good evening sir, ये मैसेज मत करना प्लीज़। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने लेबनानी समूह हिजबुल्लाह को आतंकवादी संगठन घोषित कर बैन कर दिया है? तो इसका सही आंसर दोस्तों क्या रहेगा? बिल्कुल जर्मनी, यानी कि ऑप्शन रहेगा सी राइट आंसर। तो ये आपको याद रखना है। हाल ही में किस देश के जाने माने कार्यकर्ता डेनिस गोल्डबर्ग का निधन हो गया? तो ये आपको बताना है किस देश से थे। दोस्तों ये दक्षिण अफ्रीका से थे, तो इसका सही आंसर ऑप्शन सी रहेगा। ठीक है, ऐसे क्वेश्चन बहुत सारे हैं जो एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, मैं आपको सारे ही कराऊंगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। किस संस्था ने वायरस का खात्मा करने के लिए एतुलियन नामक एक माइक्रोवेव स्टरलाइजर विकसित किया है?
इसका सही आंसर रहेगा बिल्कुल defence institute of advanced technology जो कि पुणे में है, और इसका सही आंसर रहेगा ऑप्शन सी। तो ये आपको याद रखना है। मनरेगा के तहत सबसे ज़्यादा रोजगार देने वाला राज्य कौन सा बन गया है? दोस्तों इसका सही आंसर रहेगा छत्तीसगढ़, और छत्तीसगढ़ में कुल 18.52 लाख मजदूरों को यहाँ पे आ, मजदूर मतलब कार्यरत किए गए हैं इस योजना के तहत। नेक्स्ट है, वित्तीय मंत्रालय में आर्थिक मामलों के सचिव किसे बनाया गया है? दोस्तों इसका सही आंसर रहेगा तरुण बजाज को, यानी कि ऑप्शन रहेगा बी राइट आंसर, ये आपको याद रखना है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रोफेसर बीबी लाल की जन्म शताब्दी पर किसने professor BB Lal India rediscovery e book को लॉन्च किया? इसका सही आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल सही है, प्रहलाद सिंह पटेल, यानी कि ऑप्शन रहेगा डी राइट आंसर। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में पीटर्सबर्ग जलवायु वार्ता के ग्यारहवें सत्र की मेजबानी किस देश ने की? इसका सही आंसर जर्मनी रहेगा, यानी कि option B is the right answer. और इसमें दोस्तों पर्यावरण मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने भारत का प्रतिनिधित्व किया था, यह आपको याद रखना है। विज्ञान और प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में दिया जाने वाला निक्कई एशियाई पुरस्कार 2020 किसे दिया जाएगा? दोस्तों इसका सही आंसर रहेगा थलपीर प्रदीप, यानी कि ऑप्शन रहेगा सी राइट आंसर। तो ये आपको याद रखना है। किस पूर्व भारतीय क्रिकेटर को यूएसए की राष्ट्रीय टीम का मुख्य कोच बनाया गया है? दोस्तों इसका सही आंसर रहेगा जे अरुण कुमार, यानी कि ऑप्शन रहेगा ए राइट आंसर। तो ये आपको याद रखना है। फीफा ने स्वास्थ्य कर्मियों को सम्मानित करने के लिए किस अभियान को शुरू किया है?
और वी विल विन इसका सही आंसर रहेगा। और दोस्तों इसमें, इस अभियान में दुनिया के प्रमुख खिलाड़ियों ने हिस्सा लिया है, तो ये आपको याद रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। कतर में भारत का अगला राजदूत किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका सही आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल दीपक मित्तल, यानी कि ऑप्शन रहेगा सी राइट आंसर। और कतर की राजधानी क्या है दोस्तों? दोहा है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। कोरोना संकट के कारण किस देश में छोटे व्यापारियों के लिए बाउंस बैक लोन योजना को शुरू किया गया है? तो प्यारे दोस्तों इसका सही आंसर रहेगा ब्रिटेन, यानी कि option B is the right answer. हाल ही में किस राज्य ने जगनन्ना विद्या दीवेना योजना को शुरू किया है? आंध्र प्रदेश इसका सही आंसर रहेगा, यानी कि option A is the right answer. सरकार द्वारा बंदरगाहों पर ड्यूटी कर रहे कर्मचारियों की कोरोना से मौत हो जाने पर कितनी मुआवजा राशि दी जाएगी? दोस्तों इसका सही आंसर रहेगा 50 लाख रुपए, यानी कि ऑप्शन रहेगा सी राइट आंसर। संयुक्त राष्ट्र में भारत के अगले स्थायी प्रतिनिधि कौन होंगे? तो टी एस तिरुमूर्ति इसका सही आंसर रहेगा, यानी कि option C is the right answer. ADB ने महाराष्ट्र को ऊर्जा के क्षेत्र में सहयोग देने के लिए कितनी धनराशि के ऋण को मंजूरी दी है? इसका सही आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल दोस्तों इसका सही आंसर रहेगा 346 मिलियन, यानी कि ऑप्शन रहेगा सी राइट आंसर। और प्लीज यार सेशन को लाइक करते रहिए, जितने भी स्टूडेंट अभी देख रहे हैं फटाफट लाइक कर दीजिए। किस मंत्रालय ने कोविड नाइन्टीन से निपटने के लिए यस कार्यक्रम को लॉन्च किया है? दोस्तों इसका सही आंसर रहेगा विज्ञान और प्रौद्योगिकी मंत्रालय, यानी कि ऑप्शन रहेगा डी राइट आंसर। इसकी अगर मैं फुल फॉर्म की बात करूं दोस्तों, इसकी फुल फॉर्म क्या होगी, कोई बताना चाहेगा? बिल्कुल year of awareness on science and health, ये इसकी फुल फॉर्म होगी, तो इसको आप याद रख सकते हैं।
दुर्गापुर स्थित केंद्रीय यांत्रिक अभियांत्रिकी अनुसंधान संस्थान के सॉरी ने स्वास्थ्य कर्मियों के लिए कौन सा रोबोट विकसित किया है? दोस्तों इसका सही आंसर रहेगा HCARD, यानी कि ऑप्शन रहेगा बी राइट आंसर। इसकी फुल फॉर्म है दोस्तों hospital care assistive robotic device, तो ये आपको याद रखना है। ये कोरोना मरीजों के पास दवा पहुंचा सकेगा और खाना जो भी देना होगा, ये सारे काम। हाल ही में जापान सरकार द्वारा मणिपुर के किस डॉक्टर को ऑर्डर ऑफ राइजिंग सन से सम्मानित किया गया? इसका सही आंसर रहेगा थंगजाम धाबली, बिल्कुल सही है, ऑप्शन रहेगा बी राइट आंसर दोस्तों, ये आपका याद रखना है। अमेरिका ने कोरोना वायरस से लड़ने के लिए भारत को कितनी सहायता धनराशि की घोषणा की है? दोस्तों इसका सही आंसर रहेगा थ्री मिलियन डॉलर, यानी कि ऑप्शन रहेगा बी राइट आंसर। किस राज्य सरकार ने डीजल, पेट्रोल, मोटर स्पिरिट के लिए कोविड नाइन्टीन उपकरण लगाने की घोषणा की है? दोस्तों इसका सही आंसर रहेगा नागालैंड, यानी कि ऑप्शन रहेगा ए राइट आंसर। एक मई को एक राष्ट्र एक राशन कार्ड योजना में कितने अन्य राज्य या फिर केंद्र शासित प्रदेशों को जोड़ा गया? दोस्तों इसका सही आंसर रहेगा पाँच। इससे पहले आ, कितनों को जोड़ा जा चुका था? अभी आ, टोटल दोस्तों सत्रह हो गए हैं, ठीक है, तो ये आपको याद रखना है, टोटल सेवनटीन हो चुके हैं। हाल ही में किस राज्य के काले चावल को जीआई टैग दिया गया है? तो दोस्तों इसका सही आंसर क्या रहेगा? मणिपुर, यानी कि ऑप्शन रहेगा B right answer. Next question पर चलते हैं। बॉम्बे उच्च न्यायालय के नए मुख्य न्यायाधीश के रूप में किसने शपथ ली है? इसका सही आंसर रहेगा दीपांकर दत्त, यानी कि ऑप्शन रहेगा डी राइट आंसर। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अंतर्राष्ट्रीय श्रमिक दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो एक मई को। ये तो बहुत इजी क्वेश्चन हो गया, आंसर आप सभी बता ही देंगे।
नेक्स्ट है, भारत सरकार द्वारा हर आ, साल आयुष्मान भारत दिवस किस दिन मनाया जाता है? दोस्तों इसका सही आंसर रहेगा 30 अप्रैल में, यानी कि ऑप्शन रहेगा डी राइट आंसर। यह दिवस पहली बार 30 अप्रैल 2018 को मनाया गया था, तो यह आपको याद रखना है। क्रिसिल के अनुसार वित्तीय वर्ष 2020-21 में आ, यहाँ पे दोस्तों गलत हो गया, भारत रहेगा, ठीक है। भारत की जीडीपी वृद्धि दर कितने प्रतिशत अनुमानित है? तो what is the right answer guys? 1.8 प्रतिशत, ठीक है। ऑप्शन क्या रहेगा? बी राइट आंसर रहेगा। और इससे पहले क्रिसिल ने विकास दर 3.5 रहने का अनुमान लगाया था। हाल ही में नासा के पूर्व अध्यक्ष जेम्स एम बेगस का निधन हो गया, वे किस देश से थे? दोस्तों ये थे अमेरिका से, यानी कि ऑप्शन रहेगा ए राइट आंसर। और इन्होंने 1981 से 1985 तक नासा के अध्यक्ष पद पर काम किया है, 1981 से 1985 के बीच में, ठीक है। हाल ही में बॉलीवुड अभिनेता ऋषि कपूर का निधन हो गया। मुख्य अभिनेता के रूप में उनकी पहली फिल्म कौन सी थी? तो भाई ऐसे क्वेश्चन भी पूछ लिए जाते हैं। तो बॉबी इसका सही आंसर रहेगा, यानी कि option A is the right answer. और ऋषि कपूर को दोस्तों वर्ष 2008 में फिल्म फेयर फिल्म फेयर कौन सा दिया गया था इनको? लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड, हाँ ठीक है। हाल ही में किसे गूगल पे इंडिया का नया सलाहकार नियुक्त किया गया है? तो इसका सही आंसर रहेगा शिखा शर्मा, यानी कि option A is the right answer. Next question पर आते हैं। हाल ही में किस भारतीय को American Academy of Arts and Science में अंतर्राष्ट्रीय मानद सदस्य के रूप में चुना गया? शोभना नरसिंहन इसका सही आंसर रहेगा, यानी कि ऑप्शन रहेगा डी राइट आंसर। ये गैर रहेगा दोस्तों, इसको करेक्ट कर लीजिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से किसने वायरस का खात्मा करने के लिए इलेक्ट्रोस्टैटिक कीटाणु शोधन मशीन की आ, विकसित की है? इसका सही आंसर रहेगा सी एस आई आर और सी एस आई ओ, यानी कि ऑप्शन रहेगा डी राइट आंसर। नेक्स्ट है, प्रत्येक वर्ष विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस किस दिन मनाया जाता है? इसका सही आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल दोस्तों 3 मई इसका सही आंसर रहेगा।
हाल ही में केंद्रीय सड़क अनुसंधान संस्थान ने किसानों के लिए कौन सी ऐप लॉन्च की है? तो इसका सही आंसर रहेगा किसान सभा, यानी कि option A is the right answer. एक मई 2020 को किस राज्य ने अपना साठवां स्थापना दिवस मनाया है? दोस्तों इसका सही आंसर रहेगा महाराष्ट्र और गुजरात, यानी कि option C is the right answer. Maharashtra और गुजरात की स्थापना एक मई 1960 को हुई थी, यह आपको याद रखना है। प्रत्येक वर्ष विश्व स्तर पर विश्व ट्यूना दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है दो मई को। ऑप्शन रहेगा ए राइट आंसर। नेक्स्ट है, भारत के मशहूर खिलाड़ी चुन्नी गोस्वामी का हाल ही में निधन हो गया, इनका संबंध किस खेल से था? तो क्रिकेट और फुटबॉल दोनों से था। इसका सही आंसर ऑप्शन डी रहेगा। किस संस्थान ने दिल्ली पुलिस के साथ मिलकर इम्यूनिटी बूस्ट कार्यक्रम आयु रक्षा को आयोजित किया है? इसका सही आंसर क्या रहेगा? ए आई आई ए, यानी कि ऑप्शन रहेगा ए राइट आंसर, यानी कि All India Institute of Ayurveda. पुरुषों की विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप 2021 की मेजबानी कौन सा देश करेगा? दोस्तों इसका सही आंसर क्या रहेगा? सर्बिया, यानी कि ऑप्शन रहेगा ए राइट आंसर। और इससे पहले इस चैंपियनशिप की मेजबानी भारत को मिली थी। दुनिया का सबसे ज़्यादा देखा जाने वाला इंटरटेनमेंट शो कौन सा बन गया है? ध्यान से सुनिएगा क्या मैं पूछ रहा हूँ। दुनिया का सबसे ज़्यादा देखे जाने वाला एंटरटेनमेंट शो, तो रामायण दोस्तों इसका सही आंसर रहेगा, यानी कि option A is the right answer. ये शो दोस्तों 16 अप्रैल के दिन 7.7 करोड़ लोगों द्वारा देखा गया था। ठीक है। अंतर्राष्ट्रीय बजट पोर्ट पार्टनरशिप द्वारा किए गए ओपन बजट हो गया यार, ये बजट सर्वेक्षण में भारत किस स्थान पर है?
तो भारत है 53वें स्थान पर, यानी कि ऑप्शन रहेगा सी राइट आंसर। ठीक है, चलिए, हाल ही में किसे लोक उद्यम चयन बोर्ड का नया अध्यक्ष नियुक्त किया गया है? तो राजीव कुमार इसका सही आंसर रहेगा। हाल ही में फेसबुक ने वीडियो चैट के लिए कौन सा फीचर लॉन्च किया है? तो मैसेंजर रूम दोस्तों इसका सही आंसर रहेगा। ठीक है, तो आज के इस लाइव टेस्ट में यही सब क्वेश्चन थे, 48 थे, इनमें से आपने कितने सही किए हैं। इसकी पीडीएफ आप टेलीग्राम से डाउनलोड कर सकते हैं, सौरभ सर जी के सर्च करके आप डाउनलोड कर लीजिएगा। और आप मुझे फेसबुक या इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। दो नए चैनल और लॉन्च किए गए हैं wifistudy की तरफ से, डिफेंस एग्जाम और लाइव टेस्ट, दोनों के लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। आप इन दोनों चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, उन पे जो वीडियोस आ रही है उनको देख सकते हैं। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।